क्या शादीशुदा महिला किसी अन्य मर्द के साथ लिव इन में रह सकती है? अगर रहती है तो क्या यह कानूनी अपराध होगा? जानेंगे आज की इस वीडियो में। अगर आपको कोर्ट मैरिज या लिव इन के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे से बात कर कर जानकारी ले सकते हो। अगर आपको कोर्ट मैरिज करवानी हो या लिव इन के कागज़ बनवाने हो तो आप जिला न्यायालय SIRSA HARIYANA में मेरे से मिलकर आप अपना काम भी करवा सकते हो। अगर कोई शादीशुदा महिला अपने पति के जीवित रहते किसी अन्य मर्द के साथ अपनी इच्छा से शारीरिक सम्बन्ध बनाती है तो ये एक सामाजिक तरीके से अगर देखा जाए तो बहुत गलत है, इसलिए जहाँ तक हो सके आप ऐसा गलत कदम ना उठाएं। अब बात करते हैं कानून की, तो कोई भी महिला किसी अन्य पुरुष के साथ अपनी मर्जी से शारीरिक सम्बन्ध बना सकती है, क्योंकि आपको भी पता है सबको स्वतन्त्रता है अपनी मर्जी से जीने की, और इसमें किसी भी प्रकार के कागज बनवाने की जरूरत नहीं, बस महिला और पुरुष की आपसी सहमति से सब कुछ होना चाहिए। अब कल को दिक्कत ये आ जाती है कि अगर साथ में रहने के लिए कोई कागज ना बनवाए हो तो घर वाले तो परेशान करेंगे ही, ऊपर से पुलिस भी परेशान करने लग जाती है और सभी दिक्कतों का पहाड़ उस पुरुष पर आ गिरता है जो उस शादीशुदा महिला के साथ लिव इन में रह रहा हो। क्योंकि काफ़ी बार जब पुलिस उस महिला को पकड़ लेती है उस अन्य मर्द के साथ तो पुलिस उस महिला को उसके पति के हवाले कर देती है। जब महिला अपने पति के पास वापस चली जाती है तो जाहिर सी बात है कि अब उस अन्य मर्द के खिलाफ पुलिस या कोर्ट में बयान देगी कि मुझे तो बहला फुसला के ले गया था, मुझे तो नशा देकर यह सब कुछ करवाया गया था। इसलिए लिव इन के कागज़ों की यहाँ ज़रूरत पड़ती है। अब अगर लिव इन के कागज़ सही तरीके से बनवाए होंगे तो उस अन्य मर्द का पुलिस और कोर्ट से बचाव हो जाएगा, नहीं तो जेल के अंदर भी जाना पड़ सकता है। इसलिए जब भी आप किसी अन्य शादीशुदा महिला के साथ शारीरिक सम्बन्ध बनाओ तो सोच समझकर ही बनाएं और किसी वकील से मिलकर कानूनी तरीके से कागज़ भी बनवा लो।